नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल एंड हेलो। आज का इंडिया टॉक शुरू करने से पहले मैं आप सभी का धन्यवाद देना चाहता हूँ। जो प्यार और मान आप हमें दे रहे हैं उसके लिए बहुत बहुत आभार। अपना ये प्रेम हमारे ऊपर बनाए रखिए। हमारी वीडियोस को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिए और TAG TV को सब्सक्राइब कीजिए। आज मैं आपके साथ एक ऐसे महापुरुष के बारे में बात करने जा रहा हूँ जिन्होंने अपने जीवन में अनेक भूमिकाएं निभाई। वह एक लेखक, कवि, क्रांतिकारी और दूरदर्शी नेता रहे। हिंदू समाज में कई प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष कुरीतियों को दूर करने का प्रयास भी उन्होंने आजीवन किया। मैं बात कर रहा हूं स्वतंत्र वीर विनायक दामोदर सावरकर की। सावरकर का जीवन आज भी भारतीय समाज में वह स्थान नहीं पा पाया है कि जिसका वह अधिकारी है। मैं आज भी दावे के साथ कह सकता हूं कि अनगिनत लोगों ने उनका नाम भी नहीं सुना होगा। ऊपर से जिस प्रकार की भ्रांतियां उनके विरुद्ध चलाई जाती रही हैं और आज भी चलाई जाती हैं, उसके कारण उनका योगदान यथोचित स्थान पाने में असक्षम रहा है। ऐसे कुछ फैक्ट्स और मिथ के बारे में भी हम इस वीडियो में बात करेंगे। उनकी 138वीं जयंती पर मैं आज उनके जीवन की कुछ बातें आपके साथ साझा करना चाहता हूं। विनायक दामोदर सावरकर का जन्म 28 मई 1883 में भागूर नामक एक गांव में एक चितपावन समुदाय के ब्राह्मण परिवार में हुआ था। इस चितपावन समुदाय ने असंख्य महापुरुषों को जन्म दिया, जैसे कि छत्रपति साहू जी, बालाजी बाजीराव, नाना साहेब, लोकमान्य तिलक, एम जी रानाडे, विनोबा भावे, दादा साहेब फाल्के इत्यादि। सावरकर ने अपनी आरंभिक शिक्षा भागूर में ही पाई। अपनी कॉलेज की शिक्षा के लिए उन्होंने फर्ग्यूसन कॉलेज पुणे में पढ़ाई की और फिर 1906 में लोकमान्य तिलक की सिफारिश पर वह वकालत की पढ़ाई करने लंदन चले गए। तिलक ने उनकी सिफारिश महान क्रांतिकारी श्री श्याम जी कृष्ण वर्मा से की थी, जो ऑक्सफोर्ड से अपनी वकालत पढ़ चुके थे और संस्कृत के भी बहुत बड़े ज्ञानी थे। उनके जीवन पर आर्य समाज के स्वामी दयानंद सरस्वती जी का बहुत अधिक प्रभाव था और उस समय वह उन छात्रों को छात्रवृत्ति देने का प्रबंध करते थे जो भारत की स्वतंत्रता के लिए विचार रखते हों।
सावरकर अन्य भारतीय छात्रों के साथ ही श्याम जी के बनाए हुए इंडिया हाउस में रहने लग गए। 1907 में ब्रिटिश सरकार ने अठारह की क्रांति की 50वीं वर्षगांठ बहुत धूमधाम से मनाई। अनेक समाचार पत्रों में ब्रिटिश वीरता को दर्शाया गया और गौरवान्वित किया गया। यह बात सावरकर और उनके साथियों को बहुत चुभी। उन्होंने भारतीय वीरों को श्रद्धांजलि देने के लिए कुछ कार्यक्रमों का आयोजन किया और सावरकर ने अपनी लिखी प्रसिद्ध कविता ओ हुतात्माओं एक ऐसे ही कार्यक्रम में पढ़ी और बांटी, जिसका भारतीय विद्यार्थियों के मन पर बहुत सकारात्मक असर हुआ। लेकिन इस घटना की टीस सावरकर के मन में हमेशा रही और उन्होंने ये सोचना आरंभ किया कि क्या अठारह की क्रांति केवल एक क्षणिक घटना थी या इसका कोई बहुत बड़ा स्वरूप था। इसका उत्तर जानने के लिए उन्होंने ब्रिटिश आर्काइव्स में अपने शोध की शुरुआत की। करीब दो वर्ष के गहन अध्ययन के पश्चात उन्होंने मराठी में एक पुस्तक सत्तावन चे स्वातंत्र्य समर यानी अठारह का स्वातंत्र्य समर की रचना की। यह पुस्तक इतनी खतरनाक मानी गई कि ब्रिटिश सरकार ने इसे छपने देने से पहले ही इस पर प्रतिबंध लगा दिया। किस प्रकार इस पुस्तक की अप्रत्याशित प्रति को भारत लाया गया, इसकी कहानी भी किसी थ्रिलर से कम नहीं है। वैसे 1907 में सावरकर ने जुसेप मेजीनी की लिखी हुई रचनाओं का मराठी में अनुवाद किया था और उस पर भी ब्रिटिश सरकार ने प्रतिबंध लगा दिया था। उस समय सावरकर की लिखी और उन पर लिखी गई लगभग हर किताब पर ब्रिटिश सरकार ने प्रतिबंध लगा दिया था। सन 1910 में सावरकर को ब्रिटिश सरकार ने गिरफ़्तार कर लिया और उनको एक शिप से भारत लाने का प्रबंध किया गया। सावरकर पर कड़ी निगरानी रखे जाने के बाद भी वह शिप के टॉयलेट की खिड़की से निकलकर समुद्र में कूद गए और तैरकर फ्रेंच टेरिटरी तक जा पहुँचे। पर सावरकर को फिर से ब्रिटिश अधिकारियों ने गिरफ़्तार कर लिया। क्योंकि सावरकर स्वयं एक बैरिस्टर थे तो उन्होंने फ्रांस की सरकार से असाइलम यानी शरण की मांग की। फ्रांस और ब्रिटेन के बीच इंटरनेशनल कोर्ट में एक मुकदमा चला, जिसमें फ्रांस सरकार सावरकर को असाइलम देने में असक्षम रही। और ब्रिटिश कानून के अनुसार सावरकर को बॉम्बे के न्यायालय ने काला पानी का दंड सुनाया। वह संभवतः पहले ऐसे क्रांतिकारी थे जिन्हें दो आजीवन कारावास का दंड दिया गया। उस समय एक आजीवन कारावास लगभग 25 वर्ष की अवधि का होता था, यानी सावरकर को 50 वर्ष की सजा सुनाई गई।
जब न्यायालय ने उन्हें ये दंड सुनाया तो उन्होंने हँसते हुए कहा कि कम से कम अब ब्रिटिश सरकार हिंदुओं के पुनर्जन्म को मानने लग गई है। तभी मुझे दो आजीवन कारावास दिए गए हैं। सेलुलर जेल के कैदियों का जीवन कैसा था, चलिए एक नज़र इस पे भी डालते हैं। जून 2001 में द गार्जियन में जो रिपोर्ट छपी, उसी से कुछ जानकारी यहाँ आपको बताने जा रहा हूँ। बंगाल के रहने वाले धीरेन्द्र चौधरी को 24 वर्ष की आयु में सन 1931 में काला पानी का दंड सुनाया गया था। उन्होंने बताया कि काला पानी में उन्हें जो खाना दिया जाता था, वो सफ़ेद कीड़ों से भरा होता था। उन्हें बैलों की तरह कोलू से बाँध दिया जाता और दिन भर तेल निकालने के लिए लगा दिया जाता था। इसके विरोध में कुछ कैदियों ने भूख हड़ताल की, पर इसके उत्तर में अंग्रेज़ सरकार से कुछ ऐसे निर्देश आए कि प्रत्येक ऐसे प्रयास किए जाने चाहिए जिससे जेल में भूख हड़ताल ना हो सके। चौधरी जी ने बताया कि अंग्रेज़ अधिकारी उनकी नाक में ज़बरदस्ती एक ट्यूब डाल देते थे और वो उसे अपनी जीभ से पकड़ने का प्रयास करते, जब वह ट्यूब उनके गले से होकर जाती थी। कभी वो उसे अपने दांतों में फंसा लेने में कामयाब हो जाते और कभी नहीं, पर अंग्रेज़ उस ट्यूब को डालना बंद नहीं करते थे। इंडियन मेडिकल कमेटी की रिपोर्ट भी इस बात की पुष्टि करती है। ऐसी ही एक रिकमेंडेशन के अनुसार a rubber catheter should be inserted through the nostril and so to the stomach. A solution of milk, eggs and sugar should be poured via a funnel. In certain cases, rectal feeding should also be tried. Cellular jail में दी दी गई यातनाएँ इतनी भयंकर थी कि ना जाने कितने ही लोगों ने आत्महत्या कर ली और ना जाने कितने ही लोग पागल हो गए। इंदु भूषण रॉय ने 1912 में अपने कुर्ते से फांसी लगाकर आत्महत्या की। इस खबर का बुरा असर उल्लासकर दत्त पर पड़ा और वो पागल हो गए और उन्हें मेंटल असाइलम में ट्रांसफ़र करना पड़ा, जहाँ उन्हें 14 वर्ष रहना भी पड़ा। कैदियों को कई कई दिनों तक हथकड़ी लगाकर रखा जाता और दीवार पर एक खूंटे से दिन भर बांधकर खड़ा रहने का दंड दिया जाता। एक बार ऐसा ही दंड वीर सावरकर को मिला और उन्हें लगातार सात दिन दीवार के साथ खड़ा रहना पड़ा। Here I would highly recommend you to watch Sazai Kala Pani, a movie which was made in 1996. Savarkar को भी ऐसी ही अनेक यातनाएँ सहनी पड़ी। पूरे वर्ष में उन्हें केवल एक पत्र अपने परिवार को लिखने की अनुमति थी। इतना ही नहीं, सावरकर के बड़े भाई को भी काला पानी का दंड दिया गया और दो वर्ष तक दोनों भाइयों को यह भी पता नहीं था कि वह दोनों वही हैं।
मैं जानता हूँ कि अब आप सोच रहे होंगे कि सावरकर की लिखी मर्सी पिटिशंस का क्या। तो चलिए अब कुछ फैक्ट्स और मिथ आपके सामने रखता हूँ। Fact number one, mercy petition is not equal to apology letter. जिन लोगों की अंग्रेजी बहुत कमजोर है, केवल वो ही मर्सी पिटीशन को अपॉलजी लेटर कह सकते हैं। मेरे बहुत ढूँढने पर भी ऑक्सफर्ड या किसी भी डिक्शनरी में मुझे मर्सी शब्द का अर्थ अपॉलजी नहीं मिला। तो सबसे पहले शब्दों के इस हेर फेर से बाहर आते हैं, which means दया याचिका is not equal to माफीनामा। It is a fact that Veer Savarkar did write few mercy petitions to jail authorities जब वो काला पानी का दंड भोग रहे थे। 1913 में उनकी लिखी गई मर्सी पिटीशन पर उस समय के home member sir Reginald Cradock ने कुछ ऐसा लिखा, Savarkar's petition is for is one for mercy. He cannot be said to express any regret or repentance, but he affects to have changed his views. जिसका मतलब कि सावरकर को किसी बात का पछतावा या दुख नहीं था, ये केवल दया याचिका थी। ऐसी ही पिटीशंस सचिंद्रनाथ सान्याल, नंदगोपाल, बरिंद्र घोष, सुधीर सरकार और अन्य क्रांतिकारियों ने भी लिखी थी। जेल से निकलने के बाद सचिन सान्याल ने इसके बारे में ये लिखा, विनायक दामोदर सावरकर ने भी तो अपनी चिट्ठी में ऐसी ही भावना प्रकट की थी जैसे कि मैंने की है, तो फिर सावरकर को क्यों नहीं छोड़ा गया और मुझी को क्यों छोड़ा गया? सावरकर की ऐसी ही पिटीशन पर सर रेजिनाल्ड क्रेडॉक ने उस समय के गवर्नर जनरल को यह लिखा, In the case of Savarkar it is quite impossible to give him any liberty here and I think he would escape from any Indian jail. So important a leader is he that the European section of the Indian anarchists would plot for his escape. यानी सावरकर को छोड़ने का तो ब्रिटिश सरकार सोच भी नहीं पा रही थी और हमारे आज के ज्ञानवाचक उन उनकी माफियों की झूठी कहानियाँ बना बनाकर बेच रहे हैं। अरे भाई, हमारी मानो या ना मानो, अंग्रेजों की बात तो मान लो। Fact number two, no loyalty to the British government. ऐसी अनेकों दया याचिकाएँ ब्रिटिश सरकार के पास आती थी, जिनमें से उन्होंने कुछ स्वीकार भी की, लेकिन अपनी दया याचिकाओं में loyalty to the British government का वादा करने के बाद भी क्रांतिकारी जेल से रिहा होते ही फिर से ब्रिटिश सत्ता के विरुद्ध अपनी गतिविधियाँ तेज कर देते थे। ऐसा ही कुछ सचिंद्रनाथ सान्याल के केस में भी हुआ, जिन्होंने जेल से रिहा होते ही राम प्रसाद बिस्मिल से संपर्क बिठाया और हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना की। इसके कारण उन्हें एक बार फिर काला पानी की सजा हुई।
बरेंद्र घोष के केस में भी यही हुआ। सावरकर की 1920 में एक की एक दया याचिका पर ब्रिटिश सरकार ने कुछ यूँ उत्तर दिया, बरेंद्र घोष जैसे लोगों को छोड़ना हमारे लिए कुछ विशेष लाभदायक नहीं हुआ है, इसलिए पिटीशन में लिखी बातों का कोई विशेष महत्व नहीं है। वैसे ऐसी mercy petitions Ram Prasad Bismil, M G Ranade और अन्य क्रांतिकारियों के लिए लिखना एक आम बात थी। मर्सी पिटीशंस की बात करने वाले ज्ञानवाचक लोग काश हमें ये भी बताते कि सेल्युलर जेल के कैदियों का जीवन कैसा था। Fact number three, Savarkar's release linked to the closure of Kala Pani and not his petitions. जो लोग ये सोचते हैं कि सावरकर ने लगातार दया याचिकाएँ डाली और इसी कारण उन्हें 1921 में सेल्युलर जेल से छोड़ दिया गया, वो शायद ये बात नहीं जानते कि सेल्युलर जेल को 1921-22 में ब्रिटिश सरकार ने बंद कर दिया था। जिस तरह की यातनाएँ ब्रिटिश सरकार सेल्युलर जेल के कैदियों को दे रही थी, उसके कारण ब्रिटिश पार्लियामेंट तक में इस पर बहुत शोर हुआ। देश भर में भी प्रोटेस्ट बहुत तेज हो गए और ब्रिटिश सरकार बैकफुट पे आ गई थी। इसी वजह से उन्होंने 1921 में काला पानी की सज़ा पर रोक लगा दिया और करीब 4500 कैदियों को सेल्युलर जेल से निकालकर इंडियन मेनलैंड ले जाया गया। सावरकर को भी इसी निर्णय के तहत ही रत्नागिरी में नज़रबंद कर दिया गया था। Fact number four, D for dangerous. Savarkar शायद इकलौते ऐसे क्रांतिकारी थे जिन्हें ब्रिटिश सरकार ने दो आजीवन कारावास का दंड दिया था। सावरकर की लिखी गई सत्तावन चे स्वातंत्र्य समर यानी अठारह सौ सत्तावन का स्वतंत्र समर को छपने देने से पहले ही बैन कर दिया गया था। इस किताब की कॉपीज को स्मगल करके भारत लाया जाता था। भगत सिंह और सुखदेव ने भी इस किताब को सीक्रेटली छपवाने के लिए बहुत मेहनत की थी। आप सोच सकते हैं कि वो सरकार कितनी डरी हुई होगी कि उसने सावरकर की लिखी कोई भी किताब छपने ही नहीं दी। काला पानी में सावरकर के गले में डी यानी डेंजरस की एक मेटल प्लेट हमेशा गले में रहती थी। सावरकर और उनके भाई गणेश दोनों एक साथ काला पानी में दंड भोग रहे थे, पर सावरकर को कहीं बाहर जाने की परमिशन नहीं थी और उन्हें दो वर्ष तक ये भी नहीं पता था कि उनका भाई भी उसी जेल में है। जब उनके भाई गणेश को रिहा किया गया तो उन्हें एक कोलैटरल की तरह यानी गिरवी रखकर ब्रिटिश सरकार ने जेल में ही रखा।
यहाँ तक तो बात हुई सावरकर की मर्सी पिटिशंस के अर्ध सत्य की। अब जैसे कि मैंने बताया कि सावरकर के बारे में जैसी ही बात होती है तो कई अजीबोगरीब बातें लेके लोग सामने आ जाते हैं। आज उनमें से भी कुछ बातों का हम यहाँ उत्तर देना चाहते हैं। वैसे कितना बढ़िया लगता है जब वो लोग सावरकर पर ज्ञान देते हैं जो खुद 10 दिन भी इस कोरोना के समय में अपने आप को घर में बंद नहीं कर पाए। उनके पास तो टीवी, फ़ोन, खाना पीना सब कुछ है, पर ज्ञान देना है उन्हें सावरकर पर। सावरकर ने 10 साल काला पानी में क्या किया? कसम से एसी कमरे में नरम नरम सोफे पे बैठ के सावरकर पर कमेंट्स करने का तो बस मज़ा ही कुछ और है। Myth number one, Savarkar is the father of Hindutva. अगर सावरकर फादर ऑफ हिंदुत्व है तो चंद्रगुप्त मौर्य, पृथ्वीराज चौहान, महाराणा प्रताप, शिवाजी और ऐसे अनेकों वीरों को क्या नाम देंगे? अभी तो मैंने ब्रह्मा, विष्णु, शिव की बात ही नहीं की। उन्हें तो कुछ लोग वैसे भी माइथोलॉजी का हिस्सा मानते हैं, इतिहास का नहीं। जब कोई क्षत्रिय अपने धर्म के अनुसार हिंदू संस्कृति और भूमि की रक्षा करेगा, उसी का नाम हिंदुत्व है। जब समाज के सभी वर्ग अपने धर्म का पालन करेंगे, उसी का नाम हिंदुत्व है। अक्सर टर्मिनोलॉजी में फंसाकर बस किसी भी पर्सनैलिटी को स्टीरियोटाइप बनाने की कोशिश की जाती है, which obviously is illogical. Myth number two, Savarkar gave himself the title Veer. कुछ ज्ञानी लोग ये कहते हैं कि सावरकर को वीर का टाइटल सावरकर ने खुद अपनी बुक में दिया था। वो कहते हैं कि इस बुक के पब्लिशर रविंद्र रामदास ने ये खुलासा किया कि ये किताब किसी और ने नहीं बल्कि खुद सावरकर ने लिखी है। ये किताब सावरकर ने खुद ही लिखी है, ये बात बिल्कुल सच है, पर इसका ओरिजिनल टाइटल था लाइफ ऑफ बैरिस्टर सावरकर और इस किताब में कहीं भी वीर शब्द का उपयोग नहीं हुआ है। उस समय सावरकर की गतिविधियों पर बहुत कड़ी नज़र रखी जाती थी, इसलिए उन्होंने ये किताब नाम बदलकर लिखी। जिस किताब की बात यहाँ ज्ञानी लोग कर रहे हैं वो 1986 में 1986 में टाइटल चेंज करके लाइफ ऑफ स्वतंत्र वीर सावरकर के नाम से छापी गई। वैसे ओरिजिनल किताब सबसे पहले 1926 में BG Paul and company publishers ने छापी थी, पर उसे बैन कर दिया गया था। वैसे द वीक के 2016 के एक आर्टिकल के हिसाब से सावरकर को वीर का टाइटल लगभग 1920 में बीबी भोपाटकर नाम के व्यक्ति ने दिया था, जो उस समय एक मराठी पत्र भाला से जुड़े हुए थे। Myth number three, Savarkar was free after 1921।
1921 में सेल्युलर जेल से सावरकर को निकाल के महाराष्ट्र की एक छोटी सी जगह रत्नागिरी के जेल में शिफ्ट कर दिया गया। कुछ साल उन्हें वहाँ नज़रबंद रखने के बाद उन्हें पुणे के येरवाड़ा जेल में शिफ्ट किया गया था। इस दौरान उन्हें बहुत अधिक आज़ादी नहीं थी। वो बहुत ही लिमिटेड लोगों से मिल सकते थे और पत्राचार पे भी बहुत प्रतिबंध लगा हुआ था। अक्सर ऐसा बताया जाता है कि उन्होंने हिंदू महासभा का निर्माण किया, पर यह बात सही नहीं है। जब हिंदू महासभा का गठन हो रहा था, यानी 1915-1916 के आसपास, तब सावरकर काला पानी की जेल में थे। हाँ, बाद में जाके वो इस के सबसे प्रोमिनेंट लीडर रहे। वैसे आपको बता दूँ कि Hindu Mahasabha was established more or less in response to the establishment of Muslim League in 1906। So basically 1911 से 1937 तक, यानी 26 साल तक तो ब्रिटिश सरकार ने उन्हें जेल में ही रखा। मुझे नहीं लगता कि कोई भी देश का ऐसा क्रांतिकारी होगा जिसने इतनी कठोर यातनाएँ सहने के बाद भी भगत सिंह और सुभाष चंद्र बोस जैसे वीरों को प्रभावित करा होगा। Myth number four, two nation theory was created by Savarkar. बड़े बड़े महापुरुषों ने हमें यह भी बताया कि टू नेशन थ्योरी का आधार सावरकर ने रखा था। चलो उन्हें बता देते हैं कि जब सावरकर ने अपना क्रांतिकारी जीवन शुरू भी नहीं किया था, तब 1906 में मुस्लिम लीग के एस्टैब्लिशमेंट के साथ ही टू नेशन थ्योरी की नींव रखी जा चुकी थी। सावरकर ने कहा था कि भारत में दो अलग-अलग देश बसते हैं, एक हिंदू और एक मुस्लिम। और ये बात तो फैक्ट है कि कल्चरली ये दोनों कम्युनिटीज़ एक दूसरे से बहुत अलग हैं, लगभग आसमान और ज़मीन का अंतर है। पर सावरकर ने कभी ये नहीं कहा कि इस बेसिस पर राष्ट्र का बंटवारा हो जाना चाहिए। इसकी नींव तो मुस्लिम लीग ने बहुत पहले ही रख दी थी और इस अलग देश की डिमांड में उसका साथ दिया था कांग्रेस और ब्रिटिश इंडियन गवर्नमेंट ने। वैसे जब कोई ये बात करता है तो मैं थोड़ा कंफ्यूज हो जाता हूँ। एक तरफ तो वो लोग कहते हैं कि सावरकर ने जेल से निकलने के बाद कुछ नहीं किया, उनका कोई पॉलिटिकल कंट्रीब्यूशन नहीं था। फिर वो लोग ये भी कहते हैं कि टू नेशन थ्योरी सावरकर ने बनाई। जब उनका कोई पॉलिटिकल क्लाउट या इन्फ्लुएंस नहीं था तो उस समय की कांग्रेस और ब्रिटिशर सरकार ने उनकी सिर्फ ये बात मान ली और बाकी बातें जाने दी। भैया फैसला कर लो कि सावरकर का पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस था या नहीं था। Myth number five, Savarkar and his association with Gandhi assassination. ये बात एक फैक्ट है कि वीर सावरकर का नाम महात्मा गांधी की हत्या में आया था। सावरकर के क्रिटिक्स इस बात के लिए उनको बहुत घेरने की कोशिश करते हैं। पर अब मैं कुछ प्रश्न पूछना चाहता हूँ। सरकार कांग्रेस की थी, पूरी जुडिशरी, पुलिस, इंटेलिजेंस की मशीनरी उस समय कांग्रेस की ही थी, तो किसने उसे रोक उन्हें रोका था सावरकर को सजा देने से? आप नेशनल आर्काइव्स ऑफ इंडिया पर जाकर पूरी जजमेंट पढ़ेंगे तो पता चलेगा कि सावरकर के खिलाफ एक भी सबूत आ, सरकार को नहीं मिला था। फिर ऐसा मिस इन्फॉर्मेशन का प्रोपेगेंडा आखिर क्यों? Myth number six, Bharat Ratna is always earned truthfully. हम यहाँ भारत रत्न की बात इसलिए कर रहे हैं क्योंकि कुछ समय पहले भारत सरकार ने सावरकर को भारत रत्न दिए जाने की बात छेड़ी थी। अब ये बात तो सही है कि भारत रत्न देश के दिग्गज लोगों को उनके कॉन्ट्रीब्यूशंस के लिए दिया जाता रहा है। भारत रत्न किसी भी व्यक्ति को केवल तब ही मिलता है जब प्रधानमंत्री इसके लिए अपनी रिकमेंडेशन राष्ट्रपति को भेजे। आपको शायद ये ना पता हो कि 1955 में नेहरू जी ने खुद ही का रिकमेंडेशन खुद ही को भेजा और खुद ही अप्रूव करा के भारत रत्न भी ले लिया। ऐसा ही काम उनकी सुपुत्री इंदिरा गांधी ने 1971 में किया। कितना बढ़िया अरेंजमेंट रहा होगा। अंत में कुछ ऐसी बातें आपको बताना चाहता हूँ कि जिससे आप ये समझ सकेंगे कि सावरकर के विरुद्ध कैसे कैसे षड्यंत्र आज भी रचे जा रहे हैं। संभव है कि आपने सुना हो कि कुछ लोगों ने भगत सिंह और सावरकर को कंपेयर करने का प्रयास किया है, पर वो ये बात बताना भूल जाते हैं, कभी अपनी अशिक्षा के कारण और कभी और अधिकतर अपने किसी एजेंडा के कारण। 1924 में भगत सिंह ने एक लेख लिखा था, वसुदेव कुटुंबकम, जिसमें उस जिसमें उन्होंने सावरकर के बारे में कुछ यूँ लिखा, The believer in this doctrine, that is Vasudhaiva Kutumbakam, is that brave man whom we are not ashamed to label as terrorist, anarchist, etc. Veer Savarkar. Savarkar की लिखी अठारह का स्वातंत्र्य समर को रहस्यमयी तरीके से छपा छापने के लिए भी भगत सिंह और सुखदेव ने बहुत मुश्किल उठाई थी। आज जिस तरह के एक तरफे सांचे में सावरकर को रखने का जो अपराध किया जाता है वो बहुत ही नीच है।
7 मार्च 2018 को इंडिया टुडे में एक लेख छपा कि सावरकर लेनिन से लंदन में मिलने गए थे। लिखने वाले ने बहुत मेहनत की ये दिखाने की कि सावरकर एडमायर्ड लेनिन, पर जहाँ से उसने ये इस लेख की रेफरेंस ली, वहाँ भी ऐसा कुछ नहीं मिला। अपने लेख में बस एक जगह ये लिख दिया कि सावरकर और लेनिन की मीटिंग्स में क्या हुआ, इसकी कुछ डिटेल्स उपलब्ध नहीं है। फिर ना जाने कैसे वो इस निष्कर्ष पे पहुँचा कि सावरकर लेनिन के प्रशंसक थे। It is a classic case of sensationalism in media. ऐसे अनेकों उदाहरण आपको इंटरनेट पे मिल जाएँगे जहाँ अर्ध सत्य दिखाकर सावरकर की छवि को खराब करने का भरसक प्रयास किया जाता है। जैसे कि मैं हमेशा कहता हूँ कि अभी भारतीय जनमानस के सामने इतिहास के बहुत से पन्ने खुलने बाकी हैं। जैसे जैसे कोहरे की ये चादर हटेगी, वैसे वैसे आकाश प्रकाशमान होता जाएगा, पर इसके लिए अभी बहुत प्रयास लगेंगे। ऐसे प्रयास को दिशा दिखाने का काम करता है सावरकर जैसे महापुरुषों का जीवन। उनके जीवन से सीखने के साथ-साथ उसके कुछ अंश यदि हम अपने जीवन में उतार दें, शायद कठिन कार्य होगा। मैं आशा करता हूं कि आज का इंडिया टॉक एडिशन आपको पसंद आया होगा। कमेंट सेक्शन में अपने विचार हमें अवश्य बताएँ और इस कोरोना काल में अपना और आपके अपनों को बहुत बहुत ध्यान रखिए। स्टे सेफ, स्टे ब्लेस्ड। नमस्ते।